Hello friend, good morning. और आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। और मैंने आपको बताया था मनरेगा के तहत काम स्टार्ट होने वाला है, मिट्टी का कोड़ाई का काम। तो मैंने बताया था अगले वीडियो में कि मैं भी काम करूँगी। तो हमने काम करना आज से स्टार्ट कर दिया है। तो चलिए आपको हम दिखाते हैं। और देखिए यहाँ कोड़ाई का काम हो चुका है। बाड़ी में देखिए बहुत सारा हमारा मिट्टी डाल दिए हैं। तो चलिए आपको हम सीधे वहीं लेके चलते हैं और दिखाते हैं।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मिस्टर मेरे मिट्टी को कोड़ के एक घमेले में रखते जा रहे हैं। उसको फिर हम लोग सिर में उठा के साइड में मतलब जो मेड़ होता है तालाब के किनारे, उसमें हम लोग डालते जा रहे हैं। और यहाँ पर बड़ी माँ भी साथ में काम कर रही है, हम लोग सब मिल के काम कर रहे हैं। और मिस्टर घर में रहते हैं तो इस काम को करते हैं वो, और नहीं रहते तो हम ही लोग करते हैं सब काम को। और देखिए मिट्टी बहुत मतलब ये जो तालाब का मिट्टी है वो कच्चा मतलब अभी ढंग से सूखा नहीं था, तो उसके कारण बहुत ज़्यादा वज़न हो रहा था। हम लोग उठा भी रहे थे तो सिर में तो बहुत ज़्यादा वज़न लग रहा था। और धूप तो उतना नहीं था क्योंकि सुबह से हम लोग भिड़े थे, वही नौ दस बजे के करीब तक हम लोग अपना मतलब जितना हमारा कोड़ाई का काम रहता है उसको निपटा लेते हैं। उसके बाद मैं घर का काम में भिड़ जाती हूँ, आके फिर खाना वाना बनाना पड़ता है। और यहाँ पर काफ़ी लोग काम कर रहे हैं दोस्तों, कम से कम नहीं की स्थिति, नहीं की स्थिति में अस्सी लोग। और देखिए यहाँ पर बहुत चढ़ाव पड़ रहा था, मेरे को दिक्कत हो रही थी, पर बहुत मज़ा भी आ रहा था काम करने में, क्योंकि जो ये मजदूरी का काम होता है ना, उसमें बहुत मेहनत लगता है और शरीर से बहुत पसीना निकलता है, और जो पसीना निकलता है उसके कारण शरीर बहुत अच्छा लगता है, मतलब हल्का महसूस होता है पसीने के कारण। और जैसे स्कूलों में अटेंडेंस होता है नाम, मतलब हाज़िरी लेते हैं, उसी तरह यहाँ भी काम में ऐसे अटेंडेंस लेते हैं, हाज़िरी, कि मतलब कौन कौन आया है कौन कौन नहीं। तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी हम नाम अपना एंट्री भी करवा रहे थे और आए हैं करके बता रहे थे इनको। ये जो बैठे हैं वो न, हमारा नाम मतलब एंट्री कर रहे थे और अटेंडेंस ले रहे थे समझो। तो यहाँ पास मिस्टर हैं तो वो बता रहे हैं कि हम सब आए हुए हैं करके। और यहाँ पास, यहाँ पास देखिए ये मेरी सासू माँ भी हैं, वो भी काम कर रही हैं। हम लोग सब मिल के काम कर रहे हैं क्योंकि मिस्टर भी अकेले काम करने वाले हो जाते हैं, तो हम लोगों ने सोचा कि हम लोग भी सब साथ में मिल के काम करते हैं तो मिस्टर का भी थोड़ा हेल्प हो जाएगा। और घर में रहते हैं तो देखिए ये बिल्कुल काम करने के लिए नहीं कतराते हैं।
क्योंकि हमारी फैमिली फैमिली ऐसी है कि हम सब कोई मिल के एक दूसरे का साथ देते हैं। तो माँ भी काम कर रही हैं और बाबूजी तो नहीं कर पाते हैं तो वो बस दूर से देख रहे थे, क्योंकि जस्ट ये हमारे बाड़ी के पीछे ही है तालाब तो उनको भी देख रहे थे हम लोग, देखते हुए काम कर रहे थे और बच्चे लोगों को भी लेके गए थे साथ में। तो बाबू भी परेशान नहीं कर रहा था और बहुत अच्छी बात है कि मेरे को बिल्कुल भी परेशान नहीं कर रहा था बाबू और काम करने दे रहा था और मेरे को बहुत अच्छा लग रहा था। और घर में रहता है तो बाबू बहुत परेशान करता है, पर मैं यहाँ काम कर रही थी तो बिल्कुल परेशान नहीं कर रहा था और खेल रहा था। और यहाँ पर देखिए, इसी तरह टेप से नाप नाप लेते हैं कि इतनी चौड़ाई और लंबाई को आपको मिट्टी को कोड़ के निकालना है करके। तो मिस्टर भी ये टेप मास्टर के साथ में मिल के उनकी मदद कर रहे हैं। फिर हम लोग उस हिसाब से अपना कोड़ाई का काम स्टार्ट करके हम लोग अपना मिट्टी निकाल निकाल के साइड मतलब मेड़ जो पार होता है तालाब के किनारे, उसमें हम लोग डालते जा रहे थे। और दोनों बच्चे मेरे गए थे मतलब साथ में हम लोग ले जाते हैं बच्चे लोगों को तो वहीं पास खेलते रहते हैं और काफ़ी लोग भी हैं जो लोग छोटे बच्चे लेके आते हैं तो वहाँ पास सब खेलते रहते हैं तो परेशान नहीं कर रहा था बाबू, खेल रहा था। और यहाँ जो जो जगह था हमारा वो बहुत, मिट्टी बहुत ज़्यादा गीला था, जिसके कारण बहुत ज़्यादा वज़न लग रहा था सिर में उठाने से हम लोगों को। फिर भी मतलब काम करने का आदत हो जाता है तो उतना नहीं लगता है वज़न। पर जब मैं फ़र्स्ट दिन गई थी तो थोड़ा सा मेरे को, अब मैं पहली बार ऐसा काम की थी, मैं कभी ऐसा काम नहीं की थी दोस्तों। तो थोड़ा सा मुझे दिक्कत हो रही थी पर अच्छा लगने लगा, क्योंकि जो ये मज़दूरी का काम होता है इसको करने से बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है और बहुत सारे पसीने निकलते हैं शरीर से। और इतना मतलब मेहनत करने के बाद बहुत भूख भी लगता है और नींद भी बहुत अच्छी आती है। तो और देखिए, आप देख सकते हैं कितना चढ़ाव था। हम लोग इस चढ़ाव से चढ़ के जा रहे थे, मिट्टी डाल रहे थे, फिर वापस नीचे आ रहे थे। तो बहुत मेहनत करना पड़ता है दोस्तों। और बाबू बिल्कुल परेशान नहीं कर रहा था तो मैं अच्छे से काम अपना कर ले रही थी। तो मेरे को भी बहुत अच्छा लगा। और बाबू यहाँ पास देखिए, और उसको दोस्त मिल गए थे खेलने के लिए एक बच्ची तो उसके साथ में बाबू खेल रहा था। और मैं काम करते हुए बच्चे को देख रही थी ताकि गिरे मत, कहीं चोट ना लगे करके। देखते देखते मैं काम कर रही थी अपना। तो बाबू भी बहुत खुश था।
तो दोस्तों देखिए हम काम करके आ गए और नौ बजे तक हमारा काम ख़त्म हो जाता है और घर में आते ही मेरा काम स्टार्ट हो जाता है। और मैं आई हूँ बाड़े में मीठा नीम की पत्ती लेने, क्योंकि बच्चों लोगों के लिए पोहा बनाना है मेरे को। और हम लोग कुछ खा पी के नहीं गए थे, बच्चे लोग बस पार्ले जी बिस्किट था तो उसको मैं खिला दी थी, तो उन लोग खा के गए थे। और आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या काम करना पड़ जा रहा है जो ऐसा काम करना पड़ रहा है, आप लोगों को सोच रहे होंगे, पर उसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है, मैं आपको ज़रूर आगे चल के कभी बताऊंगी। और दोस्तों aaj ka video कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और चलिए मैं अप-, अपना काम में भिड़ूंगी, घर का काम। तो तब तक के लिए सबको बाय।